C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय बारह। Beejiya Vyanjak. पृष्ठ दो सौ उनसठ। बारह दशमलव आठ। Beejiya Vyanjakon ke Prayog-Sutra और नियम। हम पहले भी देख चुके हैं कि Ganit में सूत्रों यानी फॉर्मूलाज और नियम यानी रूल्स को संक्षिप्त और व्यापक रूप में Beejiya Vyanjakon का प्रयोग करके लिखा जा सकता है। हम नीचे अनेक उदाहरण देखेंगे। परिमाप सूत्र। एक, एक समबाहु त्रिभुज का परिमाप बराबर तीन गुणा उसकी भुजा की लंबाई होता है। यदि इस समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई को L से व्यक्त करें तो उसका परिमाप बराबर तीन एल का होगा। दो, इसी प्रकार एक वर्ग का परिमाप बराबर चार एल होता है, जहां L वर्ग की भुजा की लंबाई है। तीन, एक समपंचभुज यानी रेगुलर पेंटागन का परिमाप बराबर पांच एल होता है, जहां L उसकी भुजा की लंबाई है, इत्यादि। Kshetraphal Sutra. एक, यदि हम एक वर्ग की भुजा को L से व्यक्त करें तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर L वर्ग होता है। दो, यदि हम एक आयत की लंबाई और चौड़ाई को क्रमशः L और B से व्यक्त करें तो आयत का क्षेत्रफल बराबर L गुणा B बराबर एल बी होता है। तीन, इसी प्रकार यदि एक त्रिभुज का आधार B और ऊंचाई h है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर B गुणा h बटा दो बराबर बी एच बटा दो होता है। एक बार किसी दी हुई राशि के लिए सूत्र अर्थात Beejiya Vyanjak ज्ञात हो जाए तो उस राशि का मान वांछित प्रतिबंधों के अंतर्गत परिकलित किया जा सकता है। उदाहरणार्थ, लंबाई तीन सेंटीमीटर की भुजा वाले एक दिए हुए वर्ग का परिमाप वर्ग के परिमाप के Vyanjak अर्थात चार एल में L बराबर तीन सेंटीमीटर रखने पर प्राप्त किया जाता है। दिए हुए वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणा तीन सेंटीमीटर बराबर बारह सेंटीमीटर है। पृष्ठ दो सौ साठ। इसी प्रकार इस वर्ग का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल के Vyanjak अर्थात L वर्ग में L बराबर तीन सेंटीमीटर रखकर प्राप्त किया जाता है। दिए हुए वर्ग का क्षेत्रफल बराबर तीन वर्ग वर्ग सेंटीमीटर बराबर नौ वर्ग सेंटीमीटर है।
संख्या प्रतिरूपों यानी पैटर्न्स के लिए नियम। निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। एक, यदि किसी प्राकृत संख्या को n से व्यक्त किया जाए तो उसका परवर्ती यानी सक्सेसर n जमा एक होता है। हम इसकी जांच किसी भी प्राकृत संख्या के लिए कर सकते हैं। उदाहरणार्थ, यदि प्राकृत संख्या 10 है तो उसका परवर्ती 10 जमा एक बराबर 11 है, जो सर्वविदित है यानी ज्ञात है। दो, यदि किसी प्राकृत संख्या को n से व्यक्त किया जाए तो 2n एक सम संख्या होती है तथा 2n जमा एक एक विषम संख्या होती है। आइए इसकी जांच कोई भी प्राकृत संख्या माना पंद्रह लेकर करें। अब दो एन बराबर दो गुणा पंद्रह बराबर तीस है, जो वास्तव में एक सम संख्या है, तथा दो एन जमा एक बराबर दो गुणा पंद्रह जमा एक बराबर तीस जमा एक बराबर इकतीस है, जो वास्तव में एक विषम संख्या है। इन्हें कीजिए। माचिस की तीलियों, दांत साफ करने की सीकों या सरकंडों के बराबर लंबाई के टुकड़ों के छोटे रेखाखंडों को लीजिए। उन्हें आकृतियों में दर्शाए अनुसार प्रतिरूपों यानी पैटर्न्स में जोड़िए। एक, आकृति बारह दशमलव एक में बने पैटर्न को देखिए। इसमें चार रेखाओं से बने आकार चौकोर की पुनरावृत्ति हो रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक आकार को बनाने के लिए चार रेखाखंडों की आवश्यकता होती है। दो आकारों के लिए सात, तीन आकारों के लिए दस इत्यादि रेखाखंडों की आवश्यकता होती है। यदि आकारों की संख्या n हो तो उन्हें बनाने के लिए आवश्यक रेखाखंडों की संख्या तीन एन जमा एक होगी। आप इसकी सत्यता की जांच n बराबर एक, दो, तीन, दस इत्यादि लेकर कर सकते हैं। यदि बनाए गए आकारों की संख्या तीन है तो आवश्यक रेखाखंडों की संख्या तीन गुणा तीन जमा एक बराबर दस होती, जैसा कि आकृति से भी देखा जा सकता है। दो, अब आकृति बारह दशमलव दो में दिए पैटर्न पर विचार कीजिए। यहाँ आकार यू की पुनरावृत्ति हो रही है। आकारों एक, दो, तीन इत्यादि को बनाने के लिए आवश्यक रेखाखंडों की संख्याएं क्रमशः तीन, पाँच, सात, नौ इत्यादि हैं। क्रमशः यदि n बनाए गए आकारों की संख्या को व्यक्त करता है तो आवश्यक रेखाखंडों की संख्या Vyanjak दो एन जमा एक से प्राप्त होगी।
Vyanjak सही है या नहीं की जांच आप n के किसी भी मान को लेकर कर सकते हैं। उदाहरणार्थ n बराबर चार लेने पर वांछित रेखाखंडों की संख्या दो एन जमा एक बराबर कोष्ठकों में दो गुणा चार जमा एक बराबर नौ होगी, जो वास्तव में चार यू के आकार के बनाने के लिए आवश्यक है। पृष्ठ दो सौ इकसठ। प्रयास कीजिए। दर्शाए गए आधारभूत आकारों को लेकर उपरोक्त प्रकार के पैटर्न बनाइए। एक, पी, पाँच, पी पी, नौ इत्यादि। आकार पी, चार नौ जमा एक, दो, एच, पाँच, एच एच, आठ इत्यादि। आकार एच, तीन एन जमा दो। आकारों को बनाने के लिए आवश्यक रेखाखंडों की संख्या दाईं ओर लिखी हुई है। साथ ही n आकारों को बनाने के लिए आवश्यक रेखाखंडों के दर्शाने वाला Vyanjak भी दाईं ओर दिया हुआ है। आगे बढ़िए और ऐसी ही और पैटर्नों की खोज कीजिए। इन्हें कीजिए। आकृति में दर्शाए अनुसार बिंदुओं यानी डॉट्स के पैटर्न बनाइए। यदि आप एक आलेख कागज या बिंदुकित कागज यानी डॉट पेपर लें तो पैटर्नों को बनाना सरल रहेगा। देखिए कि किस प्रकार बिंदुओं को एक वर्ग के आकार में व्यवस्थित किया गया है। यदि किसी विशिष्ट आकार में एक पंक्ति या एक स्तंभ में बिंदुओं की संख्या चर n लेते हैं तो आकार में कुल बिंदुओं की संख्या Vyanjak n गुणा n बराबर n वर्ग से प्राप्त होगी। उदाहरणार्थ n बराबर चार लीजिए, उस आकार के लिए जिसकी प्रत्येक पंक्ति या प्रत्येक स्तंभ में चार बिंदु हैं, तब कुल बिंदुओं की संख्या चार गुणा चार बराबर सोलह होगी, जिसे वास्तव में आकृति से देखा जा सकता है। आप इसी प्रकार की जांच n के अन्य मान लेकर भी कर सकते हैं। प्राचीन यूनानी गणितज्ञों ने इन संख्याओं एक, चार, नौ, सोलह इत्यादि को वर्ग संख्याओं यानी स्क्वायर नंबर्स से नामांकित किया।
यहाँ हमें बिंदुओं की आकृतियों के साथ यही वर्ग संख्याएँ दिखाई गई हैं। कुछ और संख्या पैटर्न। आइए संख्याओं के एक अन्य पैटर्न पर विचार करें जिसमें हमारी सहायता के लिए कोई आकृति बनी हुई नहीं है। तीन, छह, नौ, बारह और इसी तरह तीन एन इत्यादि। ये संख्याएँ तीन के गुणज यानी मल्टीपल्स हैं और इन्हें तीन से प्रारंभ करते हुए आरोही क्रम में व्यवस्थित किया गया है। Nवें स्थान पर आने वाले पद को तीन एन से व्यक्त किया गया है। इसकी सहायता से आप सरलतापूर्वक दसवें स्थान पर आने वाले पद जो तीन गुणा दस बराबर तीस है तथा सौवें स्थान पर आने वाले पद जो तीन गुणा सौ बराबर तीन सौ है इत्यादि ज्ञात कर सकते हैं। पृष्ठ दो सौ बासठ। ज्यामिति में पैटर्न। एक चतुर्भुज के किसी शीर्ष से उसके कितने विकर्ण खींचे जा सकते हैं? जाँच कीजिए कि इनकी संख्या एक है। एक पंचभुज के एक शीर्ष से उसके कितने विकर्ण खींच सकते हैं? जाँच कीजिए कि इनकी संख्या दो है। यहाँ तीन आकृतियाँ दी गई हैं। एक चतुर्भुज ABCD जिसमें एक विकर्ण है, एक पंचभुज ABCDE जिसमें दो विकर्ण हैं, एक षटभुज ABCDEF जिसमें तीन विकर्ण हैं। एक षटभुज के एक शीर्ष से उसके कितने विकर्ण खींचे जा सकते हैं? जाँच कीजिए यह संख्या तीन है। N भुजा वाले किसी बहुभुज के एक शीर्ष से हम कुल n घटा तीन विकर्ण खींच सकते हैं। एक सप्तभुज यानी सात भुजाएँ और अष्टभुज यानी आठ भुजाएँ के लिए उनकी आकृतियाँ खींच करके इसकी जाँच कीजिए। यह संख्या एक त्रिभुज यानी तीन भुजाएँ के लिए क्या है? ध्यान दीजिए कि किसी बहुभुज के किसी एक शीर्ष से खींचे गए विकर्ण उसे उतने अनानिव्यापी यानी नॉन ओवरलैपिंग जो एक दूसरे को ना ढकते हों, त्रिभुजों में विभाजित करते हैं, जितनी विकर्णों की संख्या से अधिक एक संख्या होती है। प्रश्नावली बारह दशमलव चार। एक, बराबर लंबाई के रेखा खंडों से बनाए गए अंकों के पैटर्न को देखिए। आप रेखा खंडों से बने हुए इस प्रकार के अंकों को इलेक्ट्रॉनिक घड़ियों या कैलकुलेटरों पर देख सकते हैं। ए छः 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 ग्यारह, छः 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 सोलह, डैश इक्कीस और इसी तरह डैश पाँच एन जमा एक इत्यादि। बी चार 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 सात चार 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 दस डैश तेरह और इसी तरह डैश तीन एन जमा एक इत्यादि। सी आठ सात आठ आठ बारह आठ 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 सत्रह डैश बाईस और इसी तरह से डैश पाँच एन जमा दो इत्यादि। पृष्ठ दो सौ तिरसठ। यदि बनाए गए अंकों की संख्या n ली जाए तो उसके लिए आवश्यक रेखाखंडों की n संख्या दर्शाने वाला Beejiya Vyanjak प्रत्येक पैटर्न के दाईं ओर लिखा गया है। छः चार आठ के प्रकार के पाँच लाख दस हजार एक सौ अंकों को बनाने के लिए कितने रेखाखंडों की आवश्यकता होगी? दो। संख्या पैटर्नों की निम्नलिखित सारणी को पूरा करने के लिए दिए हुए Beejiya Vyanjakon का प्रयोग कीजिए। क्रम संख्या, Vyanjak, पद, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवां और इसी तरह दसवां और इसी तरह सौवां इत्यादि। एक, दो एन घटा एक, एक, तीन, पाँच, सात, नौ, डैश, उन्नीस, डैश डैश डैश। दो, तीन एन जमा दो, पाँच, आठ, ग्यारह, चौदह, dash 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 dash. तीन, चार एन जमा एक, पाँच, नौ, तेरह, सत्रह, dash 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 dash. चार, सात एन जमा बीस, सत्ताईस, चौंतीस, इकतालीस, अड़तालीस, dash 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 dash. पाँच एन वर्ग जमा एक, दो, पाँच, दस, सत्रह, डैश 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 डैश, दस हजार एक, डैश। हमने क्या चर्चा की?
एक, चरों और अचरों से Beejiya Vyanjak बनते हैं। व्यंजकों को बनाने के लिए हम चरों और अचरों पर योग, Vyavakalan, गुणन और विभाजन की संक्रियाएँ करते हैं। उदाहरणार्थ, Vyanjak चार एक्स वाई जमा चार चरों x और y तथा अचरों चार और सात से बनाया गया है। Achar चार तथा चरों x और y को गुणा करके चार एक्स वाई बनाकर उसमें सात जोड़कर चार एक्स वाई जमा सात बनाया जाता है। दो, Vyanjak पदों से मिलकर बनते हैं। पदों को जोड़कर Vyanjak बनाया जाता है। उदाहरणार्थ, पदों चार एक्स वाई और सात को जोड़ने से Vyanjak चार एक्स वाई जमा सात बन जाता है। तीन, एक पद गुणनखंडों का एक गुणनफल होता है। Vyanjak चार एक्स वाई जमा सात में पद चार एक्स वाई गुणनखंडों एक्स, वाई और चार का एक गुणनफल है। चरों वाले Gunankhand बीजीय Gunankhand कहलाते हैं। चार, पद का Gunank उसका संख्यात्मक Gunankhand होता है। कभी-कभी पद का कोई भी एक Gunankhand पद के शेष भाग का Gunank कहलाता है। पांच, एक या अधिक पदों से बना Vyanjak एक बहुपद कहलाता है। विशिष्ट रूप से एक पद वाला Vyanjak Ekpadi, दो पदों वाला Vyanjak द्विपद तथा तीन पदों वाला Vyanjak त्रिपद कहलाता है। छह, वे पद जिनमें बीजीय Gunankhand एक जैसे हों saman Pad कहलाते हैं तथा भिन्न-भिन्न बीजीय गुणनखंडों वाले पद Aasaman Pad कहलाते हैं। इस प्रकार चार एक्स वाई और माइनस तीन एक्स वाई saman Pad हैं, परंतु चार एक्स वाई और माइनस तीन एक्स saman Pad नहीं हैं। सात, दो समान पदों का योग या अंतर एक अन्य saman Pad होता है जिसका Gunank उन समान पदों के गुणांकों के योग या अंतर के बराबर होता है। इस प्रकार आठ एक्स वाई घटा तीन एक्स वाई बराबर कोष्ठकों में आठ घटा तीन एक्स वाई अर्थात पाँच एक्स वाई। पृष्ठ दो सौ चौंसठ। आठ, जब हम दो बीजीय व्यंजकों को जोड़ते हैं तो समान पदों को ऊपर वर्णित नियम के अनुसार जोड़ा जाता है। जो saman Pad नहीं हैं उन्हें वैसे ही छोड़ दिया जाता है। इस प्रकार चार एक्स वर्ग जमा पाँच एक्स और दो एक्स जमा तीन का योग चार एक्स वर्ग जमा सात एक्स जमा तीन है।
यहाँ saman Pad 5x और 2x जुड़कर 7x बन जाते हैं तथा असमान पदों 4x वर्ग और 3 को वैसे ही छोड़ दिया जाता है। नौ। एक समीकरण को हल करने और किसी सूत्र का प्रयोग करने जैसी स्थितियों में हमें एक Vyanjak का मान ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। Beejiya Vyanjak का मान उन चरों के मानों पर निर्भर करता है जिनसे वह बनाया गया है। इस प्रकार x बराबर पाँच के लिए सात एक्स घटा तीन का मान बत्तीस है, क्योंकि सात गुणा पाँच घटा तीन बराबर बत्तीस है। दस। Ganit में बीजीय व्यंजकों का प्रयोग करते हुए नियमों और सूत्रों को संक्षिप्त और व्यापक रूप में लिखा जाता है। इस प्रकार आयत का क्षेत्रफल बराबर एल बी है, जहाँ एल आयत की लंबाई तथा बी आयत की चौड़ाई है। एक Sankhya Pattern या अनुक्रम का व्यापक यानी nवां पद n में एक Vyanjak होता है। इस प्रकार Sankhya Pattern 11, 21, 31, 41 इत्यादि का nवां पद 10n जमा एक है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I T N C E R T New Delhi, Bharat.